हेलो स्टुडेंट्स वेलकम टू स्टु ओन माइसल्फ देवरत राज पर्सुइंग मेडिकल साइंस ब्हु वारा नसी मैं पिछले 5 साल से बायोजी पढ़ा रहा हूं और बायोजी पढ़ाने का हमारा एप्रोच यह रहता है कि पहले हम चीजों को समझेंगे उसके बाद उस से रिकॉल हो पाए एक्जाम के टाइम पर क्यूंकि बहुत सारी चीजें याद रखने के लिए हो जाती है तो सारा मिक्स अप ना हो जाए इसके लिए अलग अलग रखने के लिए उसको क्या करते हैं तो हमारा एप्रोच क्या रहेगा कि पहले हम समझेंगे उसके बाद लं और इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे एको सिस्टम और उसके बाद जो हमारा अगला चैप्टर होगा होगा इन्वारमेंटल इसूज ठीक है और एक है चैप्टर आपका बायो डाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन यह चारो चैप्टर जो है इस यूनिट में है एकोलोजी यूनिट में ठीक है और एक्जामनेशन पॉइंट ऑफ यू से देखें तो एक्जामनेशन पॉइंट ऑफ यू से बहुत इंपोटन टॉपिक है पहले तो इससे पंदरा पंदरा बीस बीस कोस्टन आता था इस चारो चैप्टर को मिला के यानिकि अकेला एकोलोजी से आफ उसको आप अच्छे से परिएगा एंस एक एक लाइन एक एक एकजामपल आपको याद करना पड़ेगा जैसा कि आपको हर एक चैप्टर में करना परता इस चैप्टर में भी करना और गया है और यह सब अलग अलग तरह की ओर दो चीज होता है जैसे आपका गाय से कैसे क्या integration होगा आप ख़ाना खिलाएंगे अपको दूद देगी ये क्या है interaction तो organism का आपस में interaction ङे और दूसरी बात क्या ओर द्सक्राश और दीसम का इंवारामेंट कैसे हो गया जैसे तेज गर्मी हो रहे है यह ठंडी हो रहे है यह बरसात हो हो रही है तो जो environment का जो organism से interaction होता है यह अलग बात हो गए इन दोनों को मिला के हम क्या बोलते हैं ecology बोलते हैं the study of interaction within organism and interaction of organism with environment interaction of organism with environment और interaction of organisms with other organisms यह दोनों को मिला के क्या बोलते हैं ecology बोलते हैं तो आपको ecology का definition का मतलब धंग से समझ में आ गया होगा कि organism का आपस में क्या interaction होता है और organism का environment से क्या interaction होता है इन सब के study करने को हम क्या बोलते है ecology बोलते हैं ठीक है तो अब अगर हमको यह पता चल जाएगा कि organism का आपस में interaction और organism का environment से interaction हमको पढ़ना है तो सबसे पहले हमको तो क्या पढ़ना पढ़ेगा कि organism क्या होता है सबसे पहले क्या पढ़ना पढ़ेगा वाट इज organism ठीक तो organism आपको हम पढ़ा चुके हैं the living world पढ़ाए थे वहां पर आपको बताए थे कि organism क्या होता है ठीक है living organism क्या होता सोंगाहे थे लिबिग ओर रही चाली नर्गिशन मेंड़ सेन्सव और देंस अато जीए लिप चुक्त हैए यह पढ़ चुकि भीसको लफ़वेंगे मैं इसको पोपुलेशन जैसे क्या है कि अगर हम यह यहां पर बहुत सारा गाय है ठीक है तो बोल देंगे गाय का पॉपुलेशन है बहुत सारा आदमी है तो क्या बोल देंगे आदमी का पॉपुलेशन है ठीक है तो इसको पॉपुलेशन को define कैसे करेंगे तो इसमें क्या करते हैं कि particular geographical area को consider करते हैं जैसे बनारस का population तो बनारस का population जब भी आप बोलते हैं तो आप बनारस का जितने आदमी है या उस एरिया में जितने जीवजनतु है उन सब को मिला के बनारस का population बोलते हैं यह मतलब ऐसा नहीं होता है कि बनारस का population बोलना है तो उसमें लखनों का आदमी भी आ गया बनाराज का population का मतलब क्या हो गया कि जो particular geographical area है उसकी बात कर रहे हैं ठीक है तो population को कैसे define करेंगे तो population को define कर सकते हैं group of individual क्या बोल सकते हैं group of individual in a particular geographical area इन a particular geographical area उसमें लिखा हुआ है sharing or compete with similar resources sharing or compete with similar resources इसका मतलब क्या है इसको समझें sharing का मतलब क्या है या तो similar resource share कर रहे हैं या फिर उसी resource के लिए compete कर रहे हैं जैसे जैसे यह है कि आपको खाना खाना है चावल दाल हमको भी खाना खाना है चावल दाल तो जितना चावल दाल available है उसमें से हम दोनों share कर सकते हैं या हम दोनों compete करेंगे तो जिसको ज्यादा मिलेगा वो ज्यादा खाएगा जिसको कम मिलेगा वो कम खाएगा तो या तो resources को share करेंगे या उस resource के लिए एक दूसरे में compete करेंगे कि जिसको मिल गया वो उसका हो गया जिसको नहीं मिला उसका नहीं हुआ तो group of individual living in a particular geographical area sharing or competing for similar resources is called as population ऐसे हम population को define कर सकते हैं तो अगर similar resource है तो similar individual होगा तभी तो similar resource होगा तो यह population का definition तो organism क्या है और population क्या है इसको अगर आप समझ जाते हैं तो उसके बाद हम यह chapter श्टार्ट कर सकते हैं देखिए organism and environment तो आपको अब यह हम क्या बता है ecology, ecology का definition आप लोग लिख सकते हैं interaction of interaction of organisms collaborateering और अनेशम Myраж landscape Nature कि आपको आपकरे सब्सक्राथ रिनेश्ट क्यो आपको इज पॉर्ड पिपोलोजी यह स्टेडी ओफ इंट्रेक्शन ओफ और विजम्स विद अधर और अर्गनिजम्स और दूसरा क्या है विद देर इन्वारमेंट यह क्या एकोलोजी है आपके एंसेटिम्ट लाइन बोला है बोलता है कि एकोलोजी एट और्गनिजम लेवल इसको समझेए क्या करना चाहता है कि द्यान से देखे क्या बोला है एकोलोजी एकोलोजी एट अर्गनिजम लेवल इसेंटिया फिजियो लोजिकल एकोलोजी अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि अगर और्गनिजम के लेवल पर बात करते हैं एक तो होता है पोपुलेशन के लेवल पर बात कर रहे है या होता है कि कम्यूनिटी के लेवल पर बात कर रहे है या सिर्फ और्गनिजम के लेवल पर बात कर रहे है तो इस तरह से एकोलोजी होता है तो हम बात कर रहे हैं कि अगर और नीजम से इंट्रेक्ट कर रहे हैं या फिर हम इंवारामेंट से इंट्रेक्ट कर रहे हैं तो फिजियो लोजिकल लेबल पर कर रहे हैं कैसे उसको समझेए कि अगर हमको इंवारामेंट से खाना चाहिए तो वह खाना हमको डाइजेस्ट होगा कि नहीं होगा यह हमारा फिजियो लोजी डिसाइड करेगा अगर हम दूसरे annual से compete कर रहे हैं किसी resource के लिए तो वो resource हमको चाहिए हमारे body के growth के लिए हमारे reproduction के लिए हमारे well being के लिए चाहिए कि नहीं चाहिए वो हमारे physiology डिपेंड करेगा हमारे environment में क्या temperature है वो temperature हमको suit कर रहा है कि नहीं कर रहा है वो हमारे physiology डिपेंड करेगा तो इसलिए बोला है आपका एंसे आटी कि ecology at organism level इसेंसियली है physiological ecology यह sentence जनरली समझ में नहीं आता बच्चों को इसलिए हम आपको अलग से समझा दिये इसके बाद देखिए ecology का definition आपको हम बता दिये हैं population क्या होता है organism क्या होता है यह बता दिये हैं आपको अब यह एक डाइगराम दिया हुए आपको ncrt में जहां पर ecology स्टार्ट होता है वहीं पर इस डाइगराम का क्या काना है इसको समझिए biome distribution with respect to annual temperature and precipitation दो टर्म है यहां पर एक टर्म है annual temperature और दूसरा टर्म है annual precipitation तो annual precipitation और annual temperature का क्या मतलब है इसका मतलब है कि जैसे अगर आप विहार में रहा रहे हैं अगर आप उत्तर-परदेश में रहा रहे हैं ठीक है तो उत्तर-परदेश में साल भर का average temperature कितना है mean annual temperature मतलब जब गर्मी हुआ था तो maximum temperature क्या था minimum temperature क्या था जब थंडी था तो maximum temperature क्या-ðчи मिनिमाम temperature क्या था overall पूरे llegakड़िकल एडिया का ठीक है तो उसको ऊम पर डे का temperature रिक्षार करेंगे जिए आज का maximum temperature इतना minimum temperature इतना तो average इतना तो एक दिन का average निकल जाएगा फिर उसको साल भर का average temperature होगा फिर साल भर का average को sum कर देंगे और उसको 365 दिन से divide कर देंगे तो पता चल दाएगा कि साल भर का average temperature कितना है तो साल भर का average temperature किसी particular geographical area का हम निकाल सकते हैं उसको हम क्या बोलते है mean annual temperature ठीक दूसरी बात है mean annual precipitation इसका क्या मतलब है इसका मतलब है साल भर में कितनी बारिस हुई बारिस कितनी हुई तो बारिस को कैसे measure करते है centimeter से कैसे measure करते है centimeter से ऐसे container होता है particular geographical area में उसमें देखते हैं कि कितना centimeter उचाई तक पानी भरा है ठीक है तो उसको cubic centimeter वाले apparatus से measure कर सकते है या फिर particular apparatus होता है उस apparatus से measure करते हैं कि particular दिन जब बरसात का time है तो आज के दिन कितना mm बारिस हुई कल के दिन कितना mm बारिस हुई फिर उसको साल भर का जोड़के उसको बताते हैं कि annual average कितना cm बारिस हुआ है तो mean annual temperature और mean annual precipitation हम क्यों पर रहे हैं इस graph में वो इसलिए पर रहे हैं क्योंकि temperature और rainfall ही decide करता है कि उस particular area में कौन सा पोधा होगेगा और उस particular area में कौन सा पोधा होगेगा ये decide करता है कि उस particular area में कौन सा जानवर रहेगा इसको समझ यह आप जैसे अगर desert area है ठीक है तो desert area में घास तो उगएगा नहीं तो घास खाने वाली बकडी तो वहाँ मिलेगी नहीं समझ पार हैं आप क्या बूले हैं तो कहने का मतलब है कि अगर area ऐसा है geographical area तो साल बर में बारीश कितनी हुई है साल बर में तो साल बर में बारीश ज्यादा होगी और टेंप्रेचर अगर नॉर्मल रहेगा तो तो क्या होगा कि वहाँ पेर पुद्धे ज्यादा होगेंगे तो खाने का समान ज्यादा है क्योंकि जितना भी animal है वो किस पर dependent हैं प्लां क्या है ओड़ो ड् decor और गव вним लो找 एक इस से प्लांट जाए तो उसको क्या चाहिए हाना चाहिए तो क्या ख़एगा उससे है चुब स्फक्त खाना दोगा जब गलांट होगा प्लांट कभ और जब बारिस होगी टो तो mean annual temperature और mean annual precipitation ये decide करता है कि उस particular area में क्या flora और fauna होगा मतलब plant और animal कौन से होगे ठीक है तो देखिए वही चीज आपको यहाँ पे दिखाया है कि ये mean annual precipitation 50 cm साल भर में बारिस हुई है ये कहा होता डेजर्ट में बारिस बहुत कम होती है थीख लेकिन temperature देखिए इसका average damn ये 78 से लेके कहां तका है 22 तक है थीक तो average temperature इसका जानते है डेजर्ट में गड़िस्तान में गड़िए्डेस ट्रारर जैदा है लेकिर प्रिसिपिटेशन कम है तो प्रिसिपिटेशन कम है बारिस कम है तो फिर पोदे भी कम उपते हैं इसलिए तो क्या होता है वह मरु अस्थाल होता है रेगिस्तान होता है उसी तरह से और आगे जाहिए एवरेश मीन एनुवल प्रिसिपिटेशन ज़्यादा है एक सो है तो इसमें कौन-कौन सा गया ग्रास लेंड कौनिफेरस खोरेश्ट और अर्क्टिक और अल्पाइन टुन्रा आप देखेंगे कि आर्क्टिक जो है वो एडिया वह मां क्या होता है बर्फ जमा होता है तो इस यह अब गांस लेंड में क्या होगा घास और ज्यादा बारिस होती है 150 cm 200 cm तो और ज्यादा टेम्परेट फॉरेस्ट और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट फेल सिर्फ घास था जंगल आ गया क्यूं क्यों क्यों ज्यादा स फिरफोध़ ज्यादा पेर पोदे कब हो गएंगे जब ज्यादा बारिस होगी तो 150-250 यह सब क्या है बारिस ज्यादा और यह इसलिए पेर पोदे भी ज्यादा ओग रहे हैं ठीक है तो इसमें आपको ध्यान यह रखना है कि डिजर्ट के बारे में आपसे पुछा जाएगा तो आपसे टेंपरेचर इस लो एंड मीन अनुवल प्रेशिपिटेशन इस अल्सों लो इस तरह से कोश्चन आपसे उचा जा सकता है तो ठीक है उम्मीद करते हैं यह ग्राफ आपको समझ में आया होगा कुछ नेक्स चलते हैं हम लोग मेजर एबायोटिक फैक्टर एबायोटिक फैक्टर में क्या क्या आता है एक होता है बायोटिक फैक्टर एक होता है एबायोटिक फैक्टर तो क्या है हमारा इनिमल है प्लांट है ठीक जो की जीवित है जो लिविंग है वो क्या होगा बायोटिक फैक्टर जो नॉन लिवि तो मतलब कोई टेंपरेचर से और्गनीजम पर क्या परभाव पड़ेगा यह आपको समझाने की कोशिच की जा रही है तो टेंपरेचर जो होता है जैसे आप इंटर्नल टेंपरेचर कितना मेंटेन होना चाहिए 37 डिगरी सेल्सियस यह हमेशा मेंटेन रहता है इंटर्नल टेंपरेचर बाहर भले ही गर्मी हो प़रसाथ हो दूप हो थंडी हो उससे प् highlighter का टेंपरेचर हमेशा बोड़ी का लिए चाहीं 37 डिगरी सेल्सियस होना चाहिए ठीक है अब अगर temperature 37 डिगरी नहीं होगा तो क्या हो जाएगा uncomfort zone हो जाएगा discomfort zone हो जाएगा ठीक है तो human क्या करता है कि अगर बाहर गर्मी आ गया ठीक या फिर बाहर ठंडी आ गया तो क्या इसका अंदर का temperature ऐघन होता है क्या नई झेंज होता है ठीक है लेकिन अगर कोई दूसरा कि यह लोग क्या करते हैं कि जैसा इन्वाइरमेंट का टेंपरेचर है व surg är इसके body का temperature भी होता है ठीक है, तो दो तरह की बात होती है एक होता है conformer, एक होता है regulator क्या होता है conformer और regulator internal environment को maintain करेगा जो वो क्या होगा, regulator जो internal environment को maintain नहीं कर पाया हो क्या होगा conformer यह आपको आगे पढ़ाएंगे, temperature के range के basis पे, दो तरह के organism होते है, एक होता है यूरी thermal यूरी thermal और एक होता है estenothermal यूरी thermal और estenothermal इसका क्या मतलब है यूरी thermal जो organism होते है wide range of temperature can tolerate तो दो तरह के organism होते है या तो यूरी thermal और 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 या फिर estenothermal और और ऐसे organism जैसे हम है तो हम अभी अगर ठंडी हाएगी तो 5 degree Celsius होगा temperature तब भी हम जिन्दा रहेंगे और अगर गर्मी है 50 degree Celsius है तब भी हम जिन्दा है तो मतलब 5 से 50 degree Celsius बहुत बड़ा range हो जाता है ठीक तो इसको हम बोलते हैं कि ऐसे organism जो की wide range of temperature में survive कर पाते हैं wide range of temperature को tolerate कर पाते हैं उसको हम बोलते हैं यूरी thermal organism और जो narrow range of temperature को survive कर पाते हैं यूरी थर्मल या फिर एस्टीनो थर्मल तो दो तरह के और्गिंजम होते हैं टेंप्रेचर टोलरेशन के वेसिस पर या तो यूरी थर्मल या फिर एस्टीनो थर्मल तो wide range of temperature को जो टोलरेट करेगा यूरी थर्मल और जो narrow range of temperature को टोलरेट करेगा वो एस्टीनो थर्मल ठीक है तो यह हो गई temperature की बात temperature के बारे में आपके NCRT में यही सब लिखा है कि जो regulators होते हैं या फिर जो mammals होते हैं वो क्या करते हैं वो wide range of temperature को टोलरेट कर सकते हैं वो आर्क्टिक टुंडरा में भी रह सकते हैं मतलब जो माइनस में डिग्री टेंपरेचर जहां होता है वहां भी रह सकते हैं और जो थार डेजर्ट है सहारा डेजर्ट है जहां पर बहुत ज्यादा temperature होता है एस्कोर्चिंग डेजर्ट बोला है क्या बोला है एस्कोर्चिंग डेजर्ट एक word यूज किया है NCRT आपका इसका मतलब क्या होता है hot burning मतलब इतनी गर्मी की जला दिने वाली गर्मी ऐसा डेजर्ट में भी मेमल्स जिंदा रह जाता है ठीक है तो इसके अलावा temperature के बाद बात करते है water का तो water के बारे में बोलता है NCRT कि water कितना जरूरी है यह बात आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर water नहीं होगा तो life नहीं होगा water में ही life का origin हुआ है अगर evolution point of view से देखें तो life originated in water ठीक है तो water में ही क्या हुआ है life का origin हुआ है तो लेकिन water के बारे में एक और चीज़ बोलता है कि आप ऐसा मत समझिए कि जो जीब जनतु पानी में रहते हैं उनको water से related समस्या नहीं होती है ठीक है उसमें सब सब लिखा है it doesn't mean that organisms living in water do not face any water related problem तो water related problem उनको भी होती है उनको क्या समस्या होती है पानी तो मुझके पास है पीने के लिए तो पीने की कमी नहीं होती है उनको समस्या क्या होती है quality of water quality of water quality of water से मतलब यह है salt concentration होता है जो normal inland water होता है inland inland water मतलब चापाकल से जो आप पानी निकालते हैं पीने के लिए जो normal inland water होता है उसमें salt का concentration 5 ppm होता है कितना होता है 5 ppm होता है salt का concentration ठीक तो इस तरह से और अगर जो आपका sea water है ocean का water है तो c में concentration 35 ppm के असपास होता है उसमें नमक ज्यादा होता है ठीक और अगर काता है कि आपका anxiety सम हैपर सेलाइन लेगून हैपर सेलाइन लेगून है पर सेलाइन लेगून हैपर सेलाइन लेगून में 100 ppm से भी ज्यादा salt concentration होता है hyper saline का मतलब भी क्या है बहुत ज़्यादा salt जहाँ पे हो ठीक है तो ये बोलते हैं कि salt का concentration किस तरह से vary करता है पानी में तो अब अगर जो organism sea water में रहते हैं और जो organism fresh water में रहते हैं जैसे नदी में रहने वाले जीब और समुद्र में रहने वाले जीब दोनों के इसमें अंतर है अगर समुद्र में रहने वाले जीब को उठा के हम नदी में डाल देंगे और नदी वाले को समुद्र में डाल देंगे तो दिक्कत आएगी क्यों दिक्कत आएगी क्योंकि ये ज़्यादा salt concentration में रा रहा है ये कम salt concentration में रा रहा है तो नदी वाला जब जाएगा समुद्र में तो क्या होगा उसके सरीर से पानी निकल के बाहर चला जाएगा क्योंकि बाहर concentration ज्यादा है और समुद्र वाला जब आएगा नदी में तो नदी में जब आएगा तो जो समुद्री जीव है उसके अंदर salt concentration ज्यादा है तो बाहर से पानी उसके शरीर के अंदर आएगा उसका body swell कर जाएगा एक्सेस वाटर जो है इंटेक हो जाएगा तो दोनों जगा दिकत है इसलिए क्या बोलते हैं कि water का quality जरूरी होता है किसके लिए aquatic animals के लिए तो salt concentration के basis पे भी दो तरह का organism defined क्या गया यूरी हलाइन और एस्टीनो हलाइन यूरी हलाइन और एस्टीनो हलाइन तो यूरी हलाइन का मतलब क्या हो जाएगा those organism who can tolerate broad range of salt concentration तो यहां हम लिख देते हैं broad range of salt concentration तो broad range of salt concentration को अगर कोई organism tolerate कर आ रहा है तो उस organism को हम क्या बोलेंगे यूरी हलाइन organism बोलेंगे और एस्टीनो हलाइन किसको बोलेंगे एस्टीनो हलाइन बोलेंगे जो narrow range of salt concentration को tolerate कर पाएगा narrow range of salt concentration ठीक तो narrow range of salt concentration को जो tolerate कर पाएगा वो एस्टीनो हलाइन और जो broad range of salt concentration को tolerate कर पाएगा वो Eurealine तो water एक important abioetic factor है जिस से organism का interaction होता है और temperature ऑफिरे एक important abioetic factor है जिस से organism का interaction होता है इसके अलावा light का क्या रोल है light का रोल ऐसा है कि जब light रहेगा तभी photosynthes होगा और जब photosynthes होगा तרहाभी प्लांट खाना बनाएगा और जब प्लांट खाना बनाएगा तभी हमको खाना मिलेगा तो इंडरेक्टली लाइट का बहुत important role है sunlight is the ultimate source of energy या फिर बोल सकते हैं sunlight is the ultimate source of all the energy on earth या बोल सकते हैं sunlight is the ultimate source of all the energy on earth तो light का बहुत important role है अगर अर्थ पे जिन्दा राना है तो तो light से मतलब यहां किस light का है light से मतलब है यहां sunlight तो sunlight के बारे में एक sentence बार बार पुछा जाता है क्या पुछा जाता है it is the ultimate source of all the energy on earth तो sunlight क्या है ultimate source of all the energy on earth तो sunlight से कैसे affected है organism क्योंकि जितने भी organism है या तो autotroph है या फिर heterotroph है तो autotroph को खुद का खाना बनाना है उसके लिए light चाहिए तो autotroph भी बीना light के जिंदा नहीं रहा पाएगा और जब तक autotroph खाना नहीं बनाएगा तब तक heterotroph को खाना नहीं मिलेगा तो heterotroph भी जिंदा नहीं रहा पाएगा तो हम लिख सकते हैं कि autotroph is directly dependent on light ठीक और heterotroph is indirectly dependent तो यह आपके लाइट का रोल है इसके लावा आता है लास्ट का रोल हो सकता है स्वाइल में क्या-क्या quality compromise हो सकता है स्वाइल का क्या-क्या quality आपके लिए जरूरी है तो स्वाइल के बारे में बोलता है कि स्वाइल का formation कैसे हुआ यह आप ध्यान दिजिए स्वाइल के अंदर एक इंपोटेंट चीज होता है कि water holding capacity क्या होता है यह है कि आज आप irrigation किये खेट का सिचाई किये और साड़ा पानी चला जाया अंदर पानी को वह hold करके रखी नहीं पाया थोड़ा देर के लिए 6 गंटा भी 10 गंटा भी 12 गंटा भी तो ताकि उसके जो अन्ट है उसके रूट को पानी मिल सके पानी डाले और साड़ा पानी चला गया 10 फिट अंदर तो वहांत्र रूट है नहीं तो पानी तो यहांत यहां पर hold करके रखनी पाए तो अगर hold करके रखनी पाए तो वहाँ plant उग सकता है क्या वहाँ plant germinate नहीं करेगा plant अच्छे से grow नहीं करेगा तो soil का water holding capacity सही होना चाहिए इसके लबाद soil में और क्या होना चाहिए soil में minerals हैं की नहीं वह देखना पड़ेगा ठीक इसके अलाबा soil का topography एक word use क्या आपका ncati क्या लिखा है topography topography का मतलब होता है slope जैसे soil जो है वो plan field में है या फिर soil जो है यह mountain area में है यहाँ पे आप खेत बना दिये है ऐसे slope पे है तो उपर inclining slope है या declining slope है इस तरह से है या plan है तो यह इस पर define करता है कि soil किस तरह से काम करेगा तो soil का formation कैसे हुआ है water holding capacity कैसा है soil के अंदर minerals क्या-क्या है soil का topography कैसा है यह सब factor decide करता है कि उस soil में किस तरह के plants develop होंगे किस तरह के plant easily grow करेंगे किस तरह के plant के growth को वो support करेगा soil ठीक है तो यह आपका major abiotic factor है कौन-कौन सा है temperature water light और soil इसके बाद हम देखते हैं next है हमारा responses to abiotic factor अभी हम आपको बता रहे थे regulator और conformer तीन तरह के जीव होते हैं कौन-कौन से conformer regulator और partial regulator ठीक है तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं regulator का और regulator कौन है हम लोग example हमारे क्या है regulator का mammals एक्जामपल ले सकते हैं हम the mammals regulator होता क्या है regulator ऐसा होता है कि external environment में जो भी change आ रहा है उससे बेफिकर होके हमको अपना internal environment maintain करना है अपना homeostasis maintain करना है तो ऐसे हम लिख सकते हैं का मतलब organism हूँ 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 हम देयर इन्टर्नल इंवारामेंट इन्टर्नल इंवारामेंट इन्रिस्पेक्टिव और चाले कहेंगे इन्रिस्पेक्टिव और चैंजेज इन्टर्नल इंवारामेंट इसका मतलब क्या है यह समझते हैं कि एक्सेश पर क्या है एक्स्टर्नल इंवार्ण इंटर्नल इंटर्नल इंवारमेंट आव्यगी वैल्यू यहां पर था वही पर यह ना टो ऊपर जा रहा है ना नीचे जाड़ा ना तो इसका म dependsड़ और यह नहां हो रहा है जो एकपर वैल्यू होता जा रहा है लेकिन इंटर्निवल ऑंटेन्ल मेंटेनर ए तो जो अगर जो और इंटर्नल खोंवनने के बाद भीो उस और्गनिजम को हम रेगुलेटर बोलते हैं क्या बोलते हैं रेगुलेटर बोलते हैं मतला वो रेगुलेट कर सकता है एक्स्टरनल इंविरामेंट के अकॉर्डिंग अपने आपको ठीक एक्जाम्पल कैसे समझेंगे मान के चलिए टेंपरेचर है आज पांस डिग्री सेल सेल्सियस रहेगा कि नहीं रहेगा वो हमेशा थाटी सेवन डिग्री सेल्सियस ही रहेगा तो यहां पर है दस बीस तीस यह थाटी सेवन ठीक तो हमेशा क्या रहेगा थाटी सेवन ही रहेगा टेंपरेचर कितना भी एक्स्टरनल इंविरामेंट में बढ़ जाएगा लेकि चलिए यह यह अज़िए टन फर्मर ऐसे ओर्गनीजम्स और गोलते और गनीजम्स तो which adapt to which adapt to external changes changes by changing their internal environment by changing their internal environment काने का मतलब यह है कि अगर बाहर गर्मी पर बाहर जो टेंपरेचर होगा गर्मी पे most earlier लूग अगर्मी आंदर के अंधर का तरीणन कर पाएगा वाटर का जो लेभल है वो अगर अपका किना एंपर्म 2007 बोलता है कि all plant and nearly all plants all are conformers सब के सब क्या है conformer मतलब इनके पास capacity नहीं है खुद का internal environment को maintain रख सके क्यों क्योंकि temperature regulate करने में energy खर्च होता है temperature regulate करने में energy खर्च होता है और इतना energy खर्च करने के लिए इनके पास होता नहीं है इनके पास ऐसा कोई mechanism नहीं है जो की energy खर्च करके temperature regulate कर सके या फिर इनके पास इतना energy नहीं है जिसको खर्च करके ये temperature maintain कर सके ऐसे भी समझ सकते हैं आप तो इनको क्या बोलते हैं conformers तो आप से पूछा जाएगा कि mammals क्या है तो regulator plants क्या है तो conformer ठीक है तो regulator और conformer समझ में है partial regulator क्या है कि वो क्या करेंगे कुछ समय तक अपना temperature environment के हिसाब जाने देंगे फिर अपना temperature maintain कर लेंगे फिर अपना internal environment को maintain कर लेंगे external environment कुछ भी जैंजो उसको क्या बोलते है partial regulator ठीक है तो आपको हम बताए regulator क्या होता है conformer क्या होता है इसके बाद दो चीज़ और आता है migrate और suspend इसके बाद दो चीज़ क्या क्या आता है migration और suspension मतलब अगर कोई organism regulator नहीं है अगर कोई organism confirm नहीं है तो वह एक काम कर सकता है migrate कर सकता है जैसे एक्जामपल देते हैं आपको आपके ncati में एक एक्जामपल लिखा हुआ है कि देल ही से सिमिला चले जाना जैसे अगर आप राजस्थान में रह रहे हैं या फिर आप दिल्ली में रह हैं तो गर्मी के मुझे में आपको बहुत गर्मी पर रही है तो आप वहां से उठीए और कहां चले जाए यह सिमला वहां आपको ठंडक मिलेगी वहां गर्मी से परेशान आप नहीं होंगे तो आप क्या किए एक जगह से दूसरे जगह माइगरेट हो गए तो कुछ और्गनिजम क्या करते हैं कि अनफेवरेवल कंडिशन में माइगरेट कर जाते हैं एक जगह से दूसरे जगह जहां पर फेवरेवल कंडिशन होता है वहां चले जाते हैं इसको क्या बोलते हैं माइगरेशन इसका एक फेमस एक्जामपल दिया उसमें दिया हुआ है कि जो साइबेडियन क्रेन होता है साइबेडियन बर्ड वह राजस्थान के भरतपूर में केवला देन कैसे और नेशनल पार्क पर कि अध्रतपूर ठीक तो बोलता है कि साइबेडियन क्रेयन हर साल क्या होता है कि ठंडियों में कहां जाता है केवलादेव नेशनल पार्क वहाँ पे क्या होता उसको फेवरेबल टेंपरेचर मिलता है और उधर साइबेडिया में क्या होता है उसको टेंपरेचर अनफेवरेबल हो जाता है गर्मी में तो यह क्या है माइग्डेशन का एक तरीका है तीसरा तरीका हो गया चोथा तरीका आपका सस्पेंशन का मतलब है कि जब आपको गर्मी लगेगी तो आपको थकान मसूस होगा पसीना चुटेगा कम जोड़ी आएगा बहुत तरह का बात होगा अगर आप काम कीजिएगा जब आपको गर्मी आता है तो आप कामी मत कीजिए ऐसे सो जाएए लेट जाएए अपने आपक एक एक हाइवरणे तो क्या होता है कि कुछ बीयड होता है जो भालू होता है वो विंटर में क्या करता है कि गूफा में जाके गुश्यकर जाता है ठंडियों में तो उसको क्या होगा कि ठंडी में क्या होगा हीट लगेगेगी तो कहां जला जाता है हइबर नेशन में चला जाता है हाइबर नेशन इस्टेज अफ सपेंडend डेवबलॉप्मेंट डिरिंग विन्टर और एस्टिवेशन के बारे ज़लते कहाँ foreign suspended development during summer ज्यादा गर्मी लग रहा है तब आप छुप रहे हैं तब आप कोई काम नहीं कर रहे हैं तब आप सुस्त पर हुए हैं तो हम गोल देंगे कि suspended development for phytoplankton and geoplankton जो छोटे छोटे डाय अटम्स होते हैं वो डाय अटम का suspended development होता है क्या डाय पाउस मतलब पाउस पर चलेगे कुछ दिन के लिए वो ग्रोथ नहीं करेगा ग्रोथ नहीं करेगा तो उसका energy खर्च नहीं होगा तो जो unfavorable environment है उसको वो sustain कर पाएगा कम energy खर्च करके तो यह आपका हम बता रहे है response to abiotic factor पहले हम आपको बताए abiotic factor क्या क्या था चार abiotic factor था water temperature, soil और light तो organism इन चारो abiotic factor से कैसे interact करता है ठीक है temperature में temperature को टॉलेट कर लिया तो क्या कर लाएगा uri align narrow range को टॉलेट कर पा रहा है तो क्या कर लाएगा esteno align ठीक उसी तरह से light पे dependent है की नहीं है light पे dependent कौन directly है कौन indirectly है soil है तो soil का क्या quality जरूरी है ठीक इसी तरह से आपको बताएगी temperature हो गया water हो गया light हो गया soil हो गया ठीक यह सब abiotic factor है फिर इस abiotic factor के लिए कौन सा organism कैसा response देगा अगर खुद को अपने आपको maintain कर पा रहा है तो regulator maintain नहीं कर पा रहा है internal environment तो confirm और अगर कुछ कुछ दूर तक confirm किया और फिर क्या किया regulate किया तो क्या बोलेंगे partial regulator यह तीन चीज़ बता है आपको इसके अलाबा दो चीज़ और बता है इसके अलाबा दो चीज़ क्या था एक है migration और दूसरा क्या है suspension तो migration क्या होता है migration होता है migration होता है moving from one geographical area to another geographical area in a state of unfavorable condition या फिर unfavorable environment ठीक यह होता है migration और suspension क्या होता है कि जहां थे वहीं है लेकिन थोड़ा inactive हो गया है जैसे seed क्या होता है dormancy state में चला जाता है आपके एंसाटी में एक्जामपल दिया हुआ है seed के dormancy का कि जब seed को favorable condition नहीं मिलता अभी आज मन के चलिए आम तो रहे आप आम खाए घुटली फेक दिये तो तुरंत ही कल पोधा नहीं निकलेगा वह कहां चला जाएगा dormancy state में जब उस पे पानी परेगा जब उस पे moisture आएगा जब वो उसको favorable condition मिलेगा oxygen मिलेगा तब जाके वो germinate करेगा ठीक है तो देखिए अभी तक क्या क्या बता है हम आपको major abiotic factor इससे पहले बायोम का क्या annual precipitation और annual temperature बता है उससे पहले बता है कि ecology क्या होता है organism क्या होता है population क्या होता है ठीक फिर organism का abiotic factor से क्या लेना देना है abiotic factor से कैसा response करता है ठीक अब उसके बाद है adaptation adaptation के बारे में आपका NCRT बोलता है कि mammals के इतना adaptation आज तक कोई नहीं कर पाया है इसलिए mammals को सबसे advance कहा जाता है क्योंकि mammals सबसे ज़्यादा environment से अपने आपको adapt कर पाता है ठीक क्योंकि बोलता है कि scorching desert से लेके जो है यह आर्क्टिक desert जो ice cool desert होता है पोल नॉर्थ पोल साउथ पोल जहां पे बहुत ज्यादा मैनस में temperature होता है वहां भी mammals पाये जाता है बहुत गर्म इलाके में भी mammals पाये जाता है इसके अलाबा बोलता है कि hot water spring जहां temperature होता है वहां पे भी कुछ organisms पाये जाते हैं बेक्टरिया अगरे सब पाये जाते हैं वह मेमल्स की बात नहीं हो रही है तो adaptation में आपके दो important example दिया है एक kangaroo rat गला और desert plant का एक्जांपल करता है है और dessert plant कैसे आपने आ को एडाप्ट कर पाता है यह आपको समझना है नहीं के तो kangaroo rat है kangaroo rat क्या करता है कि उसको जब पाणी की जउरत परती है तो पाणी तो उसके पास जयाधा है नहीं एक बार तो पी लिया उसको बचा के रखना है तो वाटर कंजर्वेशन के लिए इसके पास टेक्निक होता है कि इसके बॉड़ी के अंदर जो भी वाटर का रिक्वाइर्मेंट है वो कहां से पूरा करेगा इंटर्नल फैट ऑक्षिडेशन से इसके बारे में लिखते है ऑफ बारे में लिखते हैं आप बाइट इन्टर्नल ऑक्षिडेशन ऑफ फैट तो बॉड़ी के अंदर जो फीजियोलोजिकल मेकेनिजम चलता जिसमें फैट का ऑक्षिडेशन होता है तो उस फैट के ऑक्षिडेशन में क्या होता है वाटर एजब बाइप्रोड़क्ट ब वाटर इस फैट के ऑक्षिडेशन के बाइप्रोड़क्ट में बनता है उसी वाटर का यूज बोडी का जितना भी वाटर रिक्वार्मेंट है उसमें ये पूरा कर लेता है और इसके अलाबा ये इट पासेश इट पासेश हाईली कंसंट्रेटेड यूरीन हाईली कंसंट्रेटेड यूरीन का मतलब पानी निकाल लेगा यूरीन से तो यूरीन का कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाएगा तो वाटर का डी अब्जॉर्बशन ज्यादा होता है यूरीन से इट पासेश हाईली कंसंट्रेश treated Urin To conserve Water To conserve Water तो ये इसका adaptation है किसका adaptation है? कंगारुरेट का क्या adaptation है? Water इसको कंजर्ब करना है इसके लिए इसके के बॉडी में दो mechanism है पहला mechanism ये है कि fat oxidation से जो water बनता है byproduct में उस water को ये use कर लेता है water requirement के लिए और दूसरा adaptation ये है कि यूरीन इतना concentrated पास करता है कि यूरीन में जो भी water है उसको वापस ये री अब्जॉर्ब कर लेता है तो यूरीन जो है highly concentrated यूरीन बनता है ठीक है तो यूरीन के थूरू minimum water loss होता है और बांकी water जो है ये री अब्जॉर्ब कर लेता है तो ये इसका क्या है adaptation कंगारू रेट का इसके अलावा बात करते हैं हम लोग desert plant का क्या adaptation है ये समझ में आ गया सबसे पहला बात यह है कि थिक cuticle इसके lips में इसके stems में क्या होता है ठीक cuticle का लेयर होता है cuticle क्या होता है एक waxy substance होता है जहां से water क्या हो सकता है water evaporation रूप जाता है ठीक है इसके अलावा इसका जो leaf है leaf मोडिफाइज इंटू एस्पाइज इंटू एस्पाइज इंटू एस्पाइज तो लीफ अगर एस्पाइज में मोडिफाइज हो जाएगा तो इससे क्या होगा थोर्म या एस्पाइज यानि की काटा में मोडिफाइज हो जाएगा तो इससे क्या होगा कि लीफ का सर्फेस एरिया ज्यादा होता है लेकिन अगर लीफ को यह देखिए इतना बड़ा लीफ है और इसको हम लिखते हैं लेस सर्फेस एरिया लीफ को अगर हम इस्पाइन में मोडिफाई कर देंगे तो क्या होगा वाटर का लॉस कम होगा कि नहीं होगा तो ट्रांस्पडेशन के थूरू वाटर का लॉस कम होगा इसके लाभा बोलता है कि इसके अंदर चलता है केम पाथवे लिए जैसके लेसएं इसीड मेटाबो लिंब एसको क्या बोलते हैं यह इस लिए इस की मदकैर क्या होगा जब आपको उन ट्रांस्पोर्ट इन प्लांट चेप्टर पढ़ा रहे थे तो उस टाइम पे आपको बताए थे कि कैम प्लांट में क्या होता है कि एस्टोमाटा रात को खुलता है तो एस्टोमाटा दिन को जब खुलेगा तो मैक्सिमम जो 90% से ज्यादा जो होता है एवाप एस्टोमाटा को ही नहीं ओपेन करेंगे तो एस्टोमाटा के थुरू वाटर लॉस भी रुख जाएगा तो एस्टोमाटा को खोल कब रहे हैं रात में और रात में तो दूप होती नहीं है तो टेंपरेचर रहेगा नहीं तो क्या होगा वाटर लॉस मीनिमम होगा तो यह adaptation है डिजर्ट प्लांट का ये पानी को कंजर्ब करने के लिए यह इंटर्नल ऑक्षिज़ जो पानी पी रहा है उसको तो यह स्टोर करके रख लिया जो इंटर्नल ऑक्षिडेशन ऑफ फैट है उससे जो बाई प्रोडक्ट में पानी मिला उसी को यह यूज कर लिया और उपर से यूरीन जो बन रहा था उस यूरीन में से भी मैक्सिमम माटर को यह री अब्जॉर्ब कर लिया तो यूरीन कर लेते हैं फिर चलेंगे हम लोग पूपलेशन में अब है कि देखिए सबसे पहले हम लोग बात किये थे यह बायोम का की एन्वर टेंपरेचर और एन्वर प्रिशिप्रेशन डिपाइड करेगा कि वहां पेरपोधे कौन से होंगे और पेरपोधा वहां कौन सा है वह डि कि कुछ एबायोटिक फेक्टर होते हैं कौन-कौन से टेंपरेचर, वाटर, लाइट, स्वाइल, टेंपरेचर आपको बताए योडी थर्मल क्या होता है और एस्टीनो थर्मल क्या होता है फिर आपको वाटर में बताए कि योडी हेलाइन क्या होता है और एस्टीनो हेलाइ क्या होता है फिर आपको लाइट में बताइक कि लाइट जरूरी है फोटो सेंदह इसके लिए फोटो सेंदह जरूरी है ओटो ट्रॉप के लिए autotrop जरूरी है heterotrop के लिए फिर आपको soil के बारे में बताए कि soil का क्या क्या point जरूरी है इसके बाद हम लोग response to abiotic factor परेते response to abiotic factor में क्या क्या है conformer regulator partial regulator और इसके अलाबा दो चीज़ क्या था migration और suspension क्या क्या है migration और suspension में आपको example बताए था और केवलादेव नेशनल पार्क में साइवेरियन क्रेन का migration इसके लाबाद suspension में आपको बताए थे कि estimation क्या होता है है और diapause क्या होता है इसके बाद हम लोग बात किये थे कि कंगारो डेट और डेजर्ट में कैसे adaptation होता है अब हम लोग बात करेंगे population का chapter का नाम क्या है organism and population तो organism का biotic factor, abiotic factor से क्या interaction होगा और उसका क्या response होगा वो हम लोग पढ़ चुके हैं अब बात करते हैं what is population तो population का अभी आपको हम definition बताए थे ग्रूप अफ इंडिविज्वाल living in particular geographical पर्टिकुलर जेोग्रोफिकल अर्या अर्टिकुलर ताइम अर्टिकुलर ताइम पर्टिकुलर ताइम परियर शेरी शेरी और competing sharing और competing similar resources similar resources यह आपको मुसमझाये थे अभी introduction में chapter ले स्टाट करते ताइम कि बहुत सारा individual का ग्रूप होगा और वो सारे ग्रूप एक ही पर्टिकुलर जेोग्रोफिकल एडिया में होंगे और same resource share करेंगे या उसी resource के लिए compete करेंगे उसी तरह का खाना खाएंगे और उसी तरह के खाने को share करेंगे या उसके लिए compete करेंगे उसी तरह की environment में रहेंगे उसी नदी से पानी पियेंगे तो उसको क्या बोलेंगे हम population बोलेंगे ठीक अब population के बारे में बोला है कि representation of age pyramid for human population यह क्या है इसको समझते हैं human population का age pyramid, population attributes ठीक, तीन तरह का population को pyramid के तुरू दिखाए गया है expanding population, stable population और declining population इसका मतलब क्या है यह समझे population में age group होता है pre-reproductive age group, reproductive age group और post-reproductive age group इसका क्या मतलब है जैसे बच्चे हैं जिनकी साधी नहीं हुई है वो किसमें आएंगे? pre-reproductive age group में reproductive age group में क्या आएगा? 25 साल से 40 साल का adult जो की जिनकी साधी हो चुकी है और जो की क्या कर सकते हैं? population को expand कर सकते हैं ठीक है? और भी बच्चे पैदा कर सकते हैं post-reproductive age group ठीक है? जो की बुढ़े हो चुके हैं जिनका पाउं कवर में लटका हुआ है उसको क्या बोलेंगे? post-reproductive age group जैसे female है तो उसका मीनों पाउज आ चुका है ठीक तो 50 साल से उपर का age group क्या हो जागा? post-reproductive age group तो expanding population कब बोलेंगे? stable कब बोलेंगे? declining कब बोलेंगे? expanding तब बोलेंगे कि अगर आपके पास अगर कोई population है उसमें 100 लोग है 100 में से 40 बच्चा है 20 जो है 25 से 40 साल के बीच है और 40 यह 30, 25 से 40 ऐसे लिख सकते हैं हम डाडा लिख सकते हैं 40 जो है क्या है? child है ठीक? यह children लिख देता है इसके अलाबद 30 जो है वो क्या है? adult है ठीक? और 30 जो है वो क्या है? old है बूडे है ठीक है? तो यह 40 बच्चे जो है कल को जाके adult बनेंगे की नी बनेंगे? फिर उनसे बच्चे होंगे की नी होंगे? ठीक है? तो जिस population में pre-reproductive वाला age group ज़्यादा होता है उस population को हम expanding population बोलते हैं यह देखिए pre-reproductive वाला ज़्यादा है की नहीं है? उससे कम है reproductive और उससे कम है, बुड़े लोग सबसे कम है तो उस population को हम expanding population बोलते हैं future में यह population बढ़ने वाला है क्यों? क्योंकि pre-reproductive ज़्यादा है तो इससे बच्चे भी ज़्यादा पैदा होंगे तो population में individual का number बढ़ जाएगा stable population किसको कहते हैं? stable population में क्या होता है? कि जो pre-reproductive होता है और जो reproductive होता है वो लगबग बराबर होता है लगबग क्या होता है? बराबर होता है तो उसको हम बोलते है stable population मतलब जितने reproductive वाले post-reproductive में जाएगे उतने ही pre-reproductive वाले फिर से reproductive में आ जाएगे तो आगे चलके भी वो population उतना ही रहेगा जितना अभी है लगबग बड़ाबर रहेगा तो उसको हम क्या बोलते है stable population declining population कब बोलेंगे जब pre-reproductive, reproductive से कम हो यह देखिए, reproductive ज़्यादा है और pre-reproductive कम है मतलब आज अगर आज अगर 40 adult है लेकिन बच्चे कितने हैं 30 तो जब future में क्या होगा कि यह 40 तो क्या हो जाएंगे old हो जाएंगे तो यह जो 30 है, यही 30 adult बनेंगे तो reproductive में 30 adult होगा और इस 30 के बच्चे भी 30 होंगे, कम होंगे तो क्या हो जाएगा कि future में इसका population का size कम होगा इस population में जो number है वो क्या होगा, कम होगा तो इसलिए इस population को क्या बोलते हैं declining population बोलते हैं तो तीन तरह का population attribute है क्या क्या है सबसे पहला क्या है, expanding expanding कब बोलेंगे, जब pre-reproductive ज़्यादा हो stable कब बोलेंगे, जब pre-reproductive और reproductive जो है declining population, तो यह आपका population attributes है इसके अलावा हम लोग natality, mortality, immigration, emigration अगरे सबका बाद, next lecture में करेंगे, और next lecture में population से related और भी चीज़े हैं यह population density के क्या होता है, population density का क्या formula है, इसको discuss करेंगे, फिर growth model के बारे हम बात करेंगे, और growth model के बाद, हम लोग population interaction का बात करेंगे, बहुत तरका population interaction होता है, इन सब का example deal करेंगे, फिर यह chapter खतम हो जाएगा, ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, organism और population में, organism वाला पार्ट हमारा complete हो गया, population वाला पार्ट complete हो जाएगा, thank you On is to on, study is always on concepts के बहतर realization के लिए is to on पर बने रहे है